कि पिश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूं कम मेक इन इनिया खुद प्रहान मंत्री नरेंदर मोधी पहुंचे थे और ये आप सीधित तस्वीरें अपसे कुछ दर पहले की एहमदाबाद एरपोर्ट की ये तस्वीरें विदेश मंत्री डॉक्टर एस जैशंकर एन एसे अजीद डॉभाल से तमाम बड़े अधिकारी वहां पे मौझूद और एहमदाबाद एरपोर्ट पर अपसे कुछ दर पहले किये तस्वीरें यूएई के राश्टरपती शेख मुहमद बिन जायद अलनाहियान का प्रहान मंत्री ने वेलकम किया और प्रहान मंत्री अब अपने महमान राश्टरपती को लेकर जो हम कह रहे हैं कि जिस तरह से गुजरात में वाइबरेंट गुजरात समिट हो रहा है उसमें ये लीडर्स श्रामिल होंगे और अगर रिष्टों की बात कीज़ा हम जानते हैं कि प्रहान मंत्री ने खुद उनकी अगवानी की भारत और संजुकतर अवेमिरात के रिष्टे बहुत ही घनिष्ट बहुत ही महतुपूर्ण और इन तस्विरों में आप देख सकते हैं अमदाबास ये तस्विरें संजुकतर अवेमिरात के राश्रपती शेक मुहम्मद बिन जायद अलनाहियान और ये वाइबरेंट गुजरात ग्लोबल समिट में हिस्टा लेने के लिए यहां पहुँचे हैं बारत और संजुकतर अवेमिरात के बीच व्यापारिक, आर्थिक, राचनेतिक, रक्षा, और्जा तमाम सेक्टर्स में बहुत ही अच्छे सम्मन्द रहे हैं और इस वाइबरेंट गुजरात समिट में ना सिर्फ यूएई बलकि बाकी देशों के भी जो बड़े कारोबारी हैं वो भी शामिल होने के लिए आ रहे हैं तो बहुत ही महत्पूर्ण ये तस्वीरें जब यूएई के राष्ट्रपती भारत दोरे पर और यूएई के राष्ट्रपती श्रेक मुहमद बिन जायद अलनाहियान को गार्ड ओफ ओनर भी दिया गया कर दोई दमार्ड बावद के राष्ट्रपती शद्राइ। झाल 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 जानी की फ्री ट्रेड आग्रिमेंट भी है यह हम व्यापारिक आर्थिक रिष्टों की बात कर रहे हैं आपके लिए यह समझना बहुत जरूरी है कि क्यों यह यात्रा जो हो रही है संजुक तरव अमीरात के राश्टपती की वो किन माईनों में बहुत ही खास सी यात्रा है हमारी सहयोगी मेगना भी इस वक्त लगातार ताहसा अप्लेट के साथ जूड़ी वी है मेगना हम तस्रीमा में देख पा रहे हैं गर्म जोशी के साथ स्वागत किया प्रधान मंत्री ने और उसके बाद गाड़ाफ ओनर दिया जा रहा है किन माईनों में दुनों दिश्टों के संबंद और उनकी यात्रा जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है बिल्कुर तस्रीमी यात्रा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि हम देखते हैं कि प्रधान मंत्री ने जुमोदी और यूए के जो राश्रपती है उनके बीच लगातार हाई लेवल कॉंटाक्ट अगर हम सहें तो वो इस वर्ष देखने मिला है प्रधान मंत्री ने जुमोदी हाल ही में कॉप 28 के लिए यूए की आत्रा पर गए थे जहां पर उन्होंने एक संबोधन भी किया था और हाला कि अगर हम देखते हैं तो यूए और भारत के बीच में जो वापारिक संबंद हैं वो भी सेपा जब कंक्लूड हुआ उसके बाद सेपा के लागों होने के बाद से जादा यह जो संबंद है वो शशक्त हुए हैं इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो आज चुकी जो वाइबरन कुछारत का ग्लोबल ट्रेंड शो है उसका घाटन हुआ है उसके बाद एहम यहां पर यह भी है कि कल सम्मिट को घाटन के बाद बनहां सी नहीं प्रमोदिक और उमीद लगाई जा रही हैं कि मोई भी कुछ एक्चेंज होने वाले हैं आज उमीद लगाई जा सकती है उसके अलावा भी जी मेगन आप अपने बात पूरी कीजी बिल्कुल असीम देखें यह बहुत ही एहम आसपेक्ट है रिलेशन्शिप का और जो मोमेंटम है रिलेशन्शिप का भारत और यूए के बीच वो लगातार सक्सक्त होता जा रहा है अगर हम देखें तो प्रधानमंजी नाइंटमोदी और यूए के रास्पती बहुमत बिल्जायद अलनायान वो उनका एक रोड़ जो भी है जो जो अभी से कुशी वक्त में होने वाला है यहाँ पर स्क्राफी जास जो पर मौजूद है और इंतजार करेंगे तक इवन दो तीन घंटे से पथारमंजी नाइंटमोदी और आस्पती नहयान आएंगे और जो पुरे जो जंता यहाँ पर इकठा हुजी है और कमवादंश पिसार करेंगे उसके साथ ज़र हम देखें तो बहुत ही कम मौडर्ण दे रिलेशन्शिप तभी जो जियो पॉलिटिकल सिटुएशन में अगर हम देखें तो यहाँ पर लीडर के दीशी मोमेंटम नजर आता है जो जो दोनों लीडर के दीश में जो दोस्ती पमरागरी नजर आती है उसके साथ ही परसनल वाम ती भी नजर आता है प बहुत स्पेशल होगा जब राश्वरी नहयान आने वाले हैं तो यह एक बहुत एहम एसपेक्ट है लेकिन अगर हम देखें तो इसमें वाइवेंट गुजराथ गोबल सम्मिट में यह जो विज़द है, इसमेंदने ही महत्पून है क्योंकि वाइवेंट गुजराथ साथ से अगर देखें तो काफी जादा एहम होगा प्रधामंजी नहीं कि मोधी में UAE का कई बार दौरा किया है तक्रीबन के बार के आसपास उन्होंने दौरा किया है अगर हम देखें तो राष्ट सिन हयान नहीं कि अगर हम देखें इस बार 50 बार आए है प्हारत दो आतको अग्रारत केृत्यां ंलाकlight बिल्कुल मेगना और मेगना की ही बातों को आगे बढ़ाते मेगना बने रही एगा कुछ हम डेटा देना चाहते हैं दर्शकों की समझ के लिए उनकी जानकारी के लिए अगर चुकि आप इन तस्विरों को देखिये भारत और संयुक तरव अमिरात के बीच जैसा कि आप खुद भी बता रही हैं बहुत ही पुराने संबंध हैं 2015 में जब दुनों नेताओं के मुलाकात हुई थी उसके पासे लगातार एक दूसरे देशों में आना जाना लगाता मुलाकातों का जो सिलसला है वो लगातार जारी है और हम जानते हैं कि खाड़ी मुलक में UAE एक एक बहुत ही एहम पार्टनर रहा है भारत का एनरजी सेक्यरिटी के लिहास से भी UAE भारत के लिए बहुत ही महत्पून देश अगर व्यापार की बात की जाए चुकि इन देशों के साथ हमारे बहुत अच्छे तिजारती रिष्टे हैं व्यापार की बात की जाए तो संज 2021 की बात की जाए तो दोनों ही देशों के बीच जो बालेटरल ट्रेड हुए थे मेगना वो लगबग लगबग 68.4 अरब अमेरकी डॉलर का दोनों देशों के बीच ट्रेड हुआ था अगर FDI की बात की जाए हम जानते हैं कि UAE अप्रेल 2000 से लेकर 2022 तक यानि कि 22 सालों में 15189 मिलियन अमेरकी डॉलर किया FDI प्रवा के साथ भारत में सात्वा सबसे बड़ा निवेशक है तो जैसा कि आप कह भी रही थी मेगना कि यहां पे ट्रेड और इंवेस्टमेंट के जो पॉसिबिलिटीज हैं वो असीम हैं बहुत ज्यादा हैं और हम जानते हैं कि इन आकड़ के जरीए FDI की बात कर ली जाए ट्रेड की बात कर ली जाए इसमें लगातार इजाफा होता जा रहा है और UAE भारत में सात्वा सबसे बड़ा निवेशक है झाल जाए जाए झाल झाल